हेलो गाइस, कैसे हैं आप? Welcome back to literatureinformation. हम लोग डिस्कशन कर रहे थे Critical Theory के ऊपर और आज हम लोग डिस्कस करेंगे Michel Foucault को और उसके डिस्कोर्स और Power/Knowledge के कॉन्सेप्ट को। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि Foucault जो है डिस्कोर्स के बारे में क्या बात करता है। Foucault interested था कि डिस्कोर्सेज जो होते हैं ये कैसे डिफाइन करते हैं रियलिटी को लोगों के लिए। जो सोसाइटी होती है उसकी हकीकत को कंस्ट्रक्ट करके बताती है, फिर ये सारी दुनिया उसको वो कैसे इंटरप्रेट करके देते हैं, इस चीज़ के साथ वो ऑब्सेस था। मतलब उसका मेनली कंसर्न था कि ये डिस्कोर्स जो हैं ये कैसे सेट किए जाते हैं, वो कैसे रियलिटी को बताते हैं लोगों को। तो इन चीज़ों के ऊपर उसका मेनली कंसर्न था और वो ऑब्सेस था इस चीज़ से। सबसे पहले उसने हम लोगों को डिस्कोर्स की डेफिनेशन दी है कि discourse is an institutionalized way of speaking और राइटिंग। इंस्टीट्यूशनलाइज्ड वे कैसे? फॉर एग्जांपल, रिलीजन एक इंस्टीट्यूशन है, आप किसी चीज़ के बारे में बात करते हैं और अगर आप रिलीजियस वे में बात कर रहे हैं तो ये इंस्टीट्यूशनलाइज्ड वे ऑफ थिंकिंग है या स्पीकिंग है, जो रिलीजन के इंस्टीट्यूशन के बैकग्राउंड में आप बात कर रहे हैं। और अगर इसकी एक और एग्जांपल ली जाए तो वो पॉलिटिक्स हो सकती है। तो ये institutionalised way of thinking, speaking या राइटिंग है। ये होता है discourse. About reality that defines what can be intelligibly thought and said about the world and what cannot. कि फ़लाँ बात की जा सकती है फ़लाँ चीज़ के बारे में और फ़लाँ बात नहीं की जा सकती, ये डिसाइड करता है डिस्कोर्स। डिस्कोर्स एक तरह का नैरेटिव बनाता है। For example, history of sexuality को देख लें। पहले तो डिस्कोर्स था सेक्स के बारे में कि इसको कोई टैबू बनाता था या इसको वो इस तरीके का बनाते थे, सेक्स के बारे में बात नहीं करनी, यानी कि नॉन डिस्कसेबल चीज़ बनाता था ये, ऐसा डिस्कोर्स था। अब वेस्टर्न सोसाइटी में इसका डिस्कोर्स चेंज हुआ, नया डिस्कोर्स आया सेक्सुअलिटी के बारे में। तो Foucault क्या कहता है? Foucault argued that a new discourse of sexuality had fundamentally changed the way we think about desires, pleasures and our innermost self. तो थिंकिंग का जो वे था वो भी चेंज हो गया, इसके बारे में डिस्कशन की जाने लगी। जो इंसान के अंदर डिज़ायर्स हैं, जो उसके अंदर की चीज़ें हैं, उनके बारे में बात की जाने लगी। उनको फिर कोई टैबू नहीं कंसिडर किया जाने लगा, क्योंकि ह्यूमैनिटी इसी से बनी है। ये जो गंद होता है ना, वो यहाँ पर जो डिस्कोर्स होते हैं ना सेट, उनके अंदर होता है, उस चीज़ के अंदर नहीं होता। उनको डिस्कस किया जा सकता है। अब ऐसा नहीं है कि डिस्कोर्स जो है वो क्या करती है कि कोई असल पीछे से है वो उसकी रियलिटी निकाल कर लाती है। Actually it is a way of thinking, जो तब कुछ और था, अब कुछ और है और आगे कुछ और होगा। ठीक है, आगे इसका Power/Knowledge का कॉन्सेप्ट देखते हैं।
Power and knowledge are not seen as independent entities but are inextricably related. Foucault के लिए इनको अलग नहीं किया जा सकता। वो कहता है knowledge is always an exercise of power and power always a function of knowledge. कि नॉलेज जो है ये पावर की एक्सरसाइज है और पावर जो है ये नॉलेज का एक फंक्शन है। जैसे फॉर एग्जांपल अमेरिका, जिस पावर को वो लगा रहा है वो उसकी नॉलेज की बेस पर है। आप किसी बंदे को ब्लैकमेल करते हो, वो आपकी नॉलेज की बेस पर है, जो आपके पास ब्लैकमेलिंग की पावर है। ये नॉलेज और पावर का रिश्ता फूको कहता है इंटरडिपेंडेंट है, आप इन्हें सेपरेट एंटिटीज़ नहीं कह सकते। एक है तो दूसरी किसी ना किसी तरीके से आपके पास आती है, तो ये इनएक्सट्रिकेबली रिलेटेड हैं एक दूसरे के। पावर ज़रूरी नहीं है कि बॉम्ब गिराने वाली हो, पावर ऑफ सेटिस्फेक्शन भी कह सकते हैं आप। फिर कहता है कि for example a practice of power knowledge is that of confession, कि ये पावर नॉलेज की प्रैक्टिस एक तरह की कन्फेशन है। Through a confession which is a form of power, people were incited to tell the truth. के मतलब जो पावर है वो आपको मजबूर कर रही है, रागिब कर रही है या लुभा रही है कि आप सच बोलें। Produce knowledge about their sexual desires, emotions and dispositions, यानी सच बोलें। एक फॉर्म ऑफ पावर आपको नॉलेज प्रोड्यूस करने का कह रही है, यानी सच बोलना, एक नॉलेज मिल जाना अगले बंदे को। तो ये नॉलेज और पावर, इनका रिश्ता आपस में कितना ज़्यादा है। तो कन्फेशन एक तरह की पावर है जिससे आपको यूज़ किया जाता है कि आप सच बोलें, यानी नॉलेज प्रोड्यूस करें। नॉलेज और पावर का ये रिश्ता इंटरडिपेंडेंट है। अब फिर वो आगे अबाउट देयर सेक्सुअल डिज़ायर्स हो, इमोशंस हो, डिस्पोजिशंस हो, कुछ भी हो। अब वो जो साइकोलॉजिस्ट जो थे उन्होंने जब तजर्बे किए थे तो लोगों ने उनके सामने कन्फेशन किए, तभी सारी फाइंडिंग्स, रिपोर्ट्स और फार्मूलाज बने। जब ये उनकी फाइंडिंग्स थी, फाइंडिंग्स ही ना होती तो कैसे पता चलता लोगों को इसके बारे में। यानी मुआशरा ऐसे टॉपिक्स पर बात ही नहीं करता, शर्म महसूस करता है। तो ये सब सो कॉल्ड नैरेटिव्स और डिस्कोर्स जो सेट हुए हुए हैं, उन्होंने हर तरह से आपको पीछे रखने की कोशिश की है, इंसान को बैकवर्ड रखने की कोशिश की है हर तरह से, जो हम लोगों के यहाँ डिस्कोर्स सेट हुए हुए हैं। इसमें रिलीजन की बात नहीं है, लेकिन रिलीजन को यूज़ किया गया है। रिलीजन में अपने पास से चीज़ें ऐड करके लाइक इन चीज़ों के बारे में बात नहीं करनी, ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, ये गुनाह है, तो उसकी वजह से लोगों को बैकवर्ड रखा गया। जब इंसानों ने बगावत की, उन्होंने बोला, बताया, फाइंडिंग्स हुई, फिर ये चीज़ें पता चली कि हकीकत क्या है, इनका पर्दाफाश हुआ और ये बहुत ज़रूरी था। आगे वो कहता है through these confession the idea of a sexual identity at the core of the self came into existence. उनकी इन कन्फेशंस की वजह से नॉलेज का पता चला, एक आइडेंटिटी जिसका जायज़ा लिया जाने लगा। वो कहता है an identity that had to be monitored, cultivated and often controlled. आपके पास नॉलेज है, आपकी ऑडियंस कैसी है, आपकी रियाया कैसी है, आपकी आवाम कैसी है, तो उनके ऊपर कंट्रोल भी आप अपने तरीके से ही करेंगे। पावर उस नॉलेज की वजह से बनेगी। पावर दबाने के लिए, लेकिन तरीके नॉलेज ने आपको दिए। तो पावर और नॉलेज का आपस में बहुत बड़ा रिलेशन है और यूरोपियंस ने भी इस पर बहुत काम किया। इवन डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी को ही देख लें आप लोग। ब्रिटिश के पास नॉलेज था, उन्होंने क्या डिसाइड किया, उन्होंने कहा डिवाइड करो और फिर रूल करो। ये सब कॉन्टिनेंट में उन्होंने अपनी पॉलिसी बनाई थी। बहरहाल आगे वो कहता है कि Foucault understood power knowledge as productive as well as constraining. वो कहता है इनका रिश्ता प्रोडक्टिव भी है और कंस्ट्रेनिंग भी है। देखें, आइडियाज़ जो होते हैं वो अपनी सेल्फ में न्यूट्रल होते हैं, वो खुद से नहीं कहते कि हमें इस चीज़ के लिए इस्तेमाल करो, इस्तेमाल आपने करना है, पॉजिटिवली कर लो या उनको नेगेटिवली कर लो। अब आप अगर उनको पॉजिटिवली करेंगे तो वो आपको फ़ायदा है, कंस्ट्रक्टिव वे में यूज़ किया जाए अगर उनका, और अगर आप पावर के लिए किसी को दबाने के लिए कर रहे हैं तो वो कंस्ट्रेनिंग यूज़ होगा। तो ये आप पर है कि आप उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं। वो भी इसको दोनों तरह का समझता है। आगे वो कहता है कि power knowledge not only limits what we can do but also opens up new ways of acting and thinking about ourselves. यानी कि नॉलेज और पावर, एक तरफ वो कहता है कि not only limits what we can do, और दूसरी तरफ वो कहता है कि but also opens up new ways of acting and thinking about ourself. तो ये अब आप पर डिपेंड करता है कि कौन सी रेस जीतते हैं आप। वैसे दूसरी वाली जो रेस है इट इज़ इंटरेस्टिंग वन. तो आज का टॉपिक यहीं तक। नेक्स्ट हम लोग इसका डिसिप्लिन पढ़ेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।